हेलो हाय दोस्तों, welcome back to Udaan digital. Udaan digital के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप सभी छात्रों का हार्दिक स्वागत है। तो आज हम डिस्कस करेंगे class नंबर थर्ड। ऑलरेडी हम दो class अपनी कर चुके हैं। पहली class में हमने सीखा था संख्याओं के बारे में और दूसरी class में हमने सीखा था फ्रैक्शन क्या होता है, भिन्न क्या होता है, ठीक है। और आज की जो अपनी class रहेगी वो रहेगी BAR TO FRACTION कैसे कन्वर्ट करते हैं, मतलब जो बार वाले नंबर हैं, दशमलव के बाद जो नंबर रिपीट होते हैं उन नंबरों को हम फ्रैक्शन में कैसे कन्वर्ट करेंगे ये हम डिस्कस करेंगे। उससे पहले मैं आपको ये बता दूँ कि पिछली दो class के वीडियोस हमारे यूट्यूब पर डले हैं और उन क्लासेस के पीडीएफ नोट्स आपको उड़ान डिजिटल के ऐप पर मिल जाएँगे और उन क्लासेस में हमने जो टॉपिक पढ़ा है उनका टेस्ट भी आपको उड़ान डिजिटल के ऐप पर मिल जाएगा। यानी कि आज जो हम class पढ़ रहे हैं इस class का वीडियो लेक्चर आपको मिल गया है और अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए, इस class की जो पीडीएफ नोट्स है वो चाहिए तो आपको उड़ान डिजिटल ऐप डाउनलोड करना और वहां पर आपको उड़ान डिजिटल पर पीडीएफ नोट्स मिल जाएगा। और साथ ही साथ आज की class में जो मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं वो सारा कंटेंट एक टेस्ट सीरीज के फॉर्म में भी आपको वहां पर मिल जाएगा, जिससे आप अपने खुद को इवेल्युएट कर पाएंगे कितनी चीजें हमने सीखी कितनी नहीं सीखी। तो आइए शुरू करते हैं अपनी class को। तो सबसे पहले अपन डिस्कस कर लेते हैं कि जो बार वाली कहानी है, जो बार है वो बार होती कितने टाइप की है। तो डिस्कस करते हैं, जो बार है वो आपको दो टाइप से देखने को मिलेगी। सबसे पहला जो टाइप होता है इसमें वो होता है आपका प्योर रिकरिंग। सबसे पहला होता है प्योर रिकरिंग। प्योर रिकरिंग का क्या मतलब होता है हम डिस्कस करेंगे। हालांकि ये जो है टर्म ये आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट नहीं है, बट हम इससे ये समझ पाएंगे कि प्योर रिकरिंग होता क्या है। और दूसरा होता है मिक्स्ड रिकरिंग, ठीक है, दूसरा होता है मिक्स्ड रिकरिंग। तो दो टाइप के नंबर आपको देखने को मिलते हैं। अब प्योर रिकरिंग में कैसे नंबर होंगे जरा ध्यान समझिएगा चीजों में क्या कहना चाह रहा हूं। जैसे आपको कहीं दिख रहा है 0.32 और इस पर बार, या फिर आपको दिख रहा है 0.29 इस पर बार, या फिर आपको दिख रहा है 2.3 और इस पर बार, या फिर आपको दिख रहा है 3.298 इस पर बार, ठीक है। तो इसमें क्या देखने को आपको मिल रहा है, इसमें आपको ये देखने को मिल रहा है कि जो बार है दशमलव के जस्ट बाद, दशमलव के जस्ट बाद ही बार लग गया है, मतलब नंबर रिपीट होना शुरू हो गया है। और इसका ये मतलब होता है, इसका मतलब होता है जैसे ये लिखा है, इसका क्या मतलब होता है सर, इसका मतलब होता है जीरो पॉइंट जो थ्री टू है ना उस पर बार है, that means three two three two three two बार बार आ रहा है, रिपीट हो रहा है। ऐसे ही यहां पर टू नाइन पर बार है, इसका मतलब ये होता है zero point two nine two nine two nine and two nine, ये भी रिपीट हो रहा है, ठीक है यहां तक। तो ऐसे यहां पर क्या हो जाएगा, इसका मतलब हो गया two point three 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 and so on. ऐसे यहां पर हो जाएगा three point two nine eight two nine eight two nine eight. तो ये पहले टाइप का था प्योर रिकरिंग। अब आपके माइंड में एक डाउट चल रहा है कि अगर ये प्योर रिकरिंग है तो फिर मिक्स्ड रिकरिंग का क्या मतलब हुआ। तो मिक्स्ड रिकरिंग का क्या मतलब हुआ अपन डिस्कस करते हैं, ठीक है।
आइए पहले इसको और अच्छे से देख लो एक बार। इसमें क्या होता है, इसमें ये होता है कि जो बार है वो दशमलव के जस्ट बाद ही, जस्ट बाद ही नंबर रिपीट हो रहा है। जैसे डेसिमल आया उसके बाद ही रिपीट हो रहा है, three two three two, two nine two nine two nine, three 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 three, two nine eight two nine eight. अब जो मिक्स्ड रिकरिंग उसमें क्या होता है, उसमें क्या होता है, जैसे लिखा है पॉइंट थ्री टू नाइन ऐसा होगा। क्या समझ रहा है आप, क्लियर दिख रहा है आपको? थ्री पर बार नहीं है, केवल टू नाइन पर है, मतलब दशमलव के जस्ट बाद नंबर रिपीट नहीं हो रहा है। देखो दशमलव के बाद पहले एक नंबर आया क्या, थ्री, उसके बाद टू नाइन रिपीट होना शुरू हुआ, two nine two nine two nine, इसको बोलते हैं मिक्स्ड रिकरिंग। मतलब मैं एक दो एग्जांपल और ले सकता हूं, zero point three two one और यहां पर मान लो बार है वन पर, तो क्या मतलब हुआ इसका कि सर 0.32 आया, उसके बाद one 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 repeat हो रहा है एंड सो ऑन। जैसे मैंने three point two nine eight nine eight पर बार है, इसका क्या मतलब हुआ, इसका मतलब हुआ sir three point two nine eight nine eight nine eight and so on. तो I hope कि आपको चीजें बहुत अच्छे से क्लियर हो गई। मैं क्या कहना चाह रहा हूं, दो टाइप के बार होते हैं, एक ये और एक ये। हमें ये भी फ्रैक्शन में कन्वर्ट करते आना चाहिए और इसको भी फ्रैक्शन में कन्वर्ट करते आना चाहिए। तो शुरू करते हैं कहानी को। सबसे पहले हम देखेंगे प्योर रिकरिंग जो नंबर होता है, मतलब कि जो डेसिमल के जस्ट बाद रिपीट हो रहा है उसको कैसे, उसको कैसे हम फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहला सवाल सर ये रहा आपकी स्क्रीन पर फोकट का। तो ये नंबर लिखा मैंने 0.3 और इस पर बार, इसका मतलब होता है 0.3333 एंड सो ऑन। तो मैं इसके बेसिक पर बिल्कुल भी नहीं जाऊंगा क्योंकि आपके काम का जो बेसिक है वो बिल्कुल भी नहीं है। आपके जो काम का है वो ये है कि किसी भी तरीके से आप इसको फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर दें, ठीक है। तो वो कैसे करते हैं, तो आप बड़े ध्यान से मेरी बातों को सुनते चलना, है ना। हो सकता है शुरुआती दौर में थोड़ी सी आपको दिक्कत महसूस हो, पर चीजें आपको आ जाएगी। क्या करना है, हाँ एक चीज और है भाई, बहुत सारे बच्चे क्या मानते हैं, जैसे 0.3 पर बार लगा है, एग्जाम में ऐसा सवाल आ गया, ऑप्शन दे दिए, पहला था तीन बटे दस, दूसरा ऑप्शन है 0.3, तीसरा ऑप्शन है वन बाई थ्री और चौथा ऑप्शन है थ्री बाय टेन। अच्छा ये तो है टेन बाई थ्री लिख दिया, चलिए। तो बहुत सारे बच्चे क्या मानते हैं, एग्जाम में जब एग्जाम देने गए, नए नए बच्चे एग्जाम देने गए, पहली पहली बार तैयारी शुरू की है, पहली पहली बार आपने तैयारी शुरू की है, उस केस में ये बच्चा मान लेता है कि सर ये गलती से छप गया, ये ऐसा कुछ है ही नहीं, वो इस सवाल को ऐसा मान लेता है और इस हिसाब से या तो आंसर ये लगाएगा, अदरवाइज फिर क्या करेगा, तीन बटे दस लगा देगा फ्रैक्शन में, जबकि दोनों के दोनों क्या है, गलत है। इस लाइन का कोई ना कोई तो मतलब है ना, उसका मतलब क्या है कि वो तीन केवल एक बार नहीं है, वो तीन बार बार है। और ऐसे केसेस में आप तीन बटे दस नहीं लिख सकते हैं, तो क्या करेंगे, ध्यान समझिएगा। जब भी आपके पास ऐसा कोई सवाल आए 0.3 पर बार, क्या है सर 0.3 पर बार, तो आपको क्या करना है, दशमलव के बाद का जो नंबर है ना, दशमलव के बाद का पूरा का पूरा नंबर लिख डालो, अपॉन में क्या लिखना है? अपॉन में लिखना है नौ। क्या लिखना है? नाइन। और नाइन कितनी बार लिखना है? तो नाइन लिखना है सर, कितने डिजिट पर बार है? सर ये एक डिजिट है, ये एक डिजिट है और एक ही डिजिट पर बार है, तो आप एक ही बार नौ लिखना, ठीक है, ये हो गया। तो आपका आंसर होगा वन बाय थ्री, और वन बाय थ्री का मतलब ही होता है ये, हाँ या ना? अगर आप वन को थ्री से डिवाइड करेंगे, अगर आप वन को थ्री से डिवाइड करेंगे तो आपको जो आंसर मिलेगा वो क्या मिलेगा? वो आपको मिलेगा one by three. One by three को अगर आप डिवाइड करते हैं तो हम करके देख लेते हैं वन बाय थ्री। आपकी अंतरात्मा की शांति के लिए हम एक काम करते हैं, हमने वन में थ्री से डिवाइड किया और इक्वल टू जैसे दबाया तो आंसर मिला point three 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 three, that means point three पर बार, हाँ या ना? चलिए, तो आपको ये चीज क्लियर हो गई। अपन अगली चीज को देखते हैं, ठीक है, एक और अपन सवाल ले लेते हैं, दूसरा लेते हैं सर, ठीक है। और इस बार हमने क्या किया, इस बार हमने एक और सवाल लिया जिसमें लिखा जीरो पॉइंट टू नाइन और इस पर बार। प्योर रिकरिंग है सर, प्योर रिकरिंग, दशमलव के जस्ट बाद रिपीट हो रहा है, हाँ या ना? चलिए, तो ये आपका प्यारे बच्चे हो जाएगा। क्या सीखा हमने, दशमलव के बाद का जो भी नंबर है वो सबका सब लिख डालो, बटे में अपॉन में क्या लिखना है, अपॉन में नाइन लिखना है। कितने नाइन, जितने डिजिट के ऊपर बार है। यहां पर एक ही डिजिट के ऊपर बार थी तो एक ही नौ लिखा था, बोलो हाँ या ना। यहां पर दो डिजिट के ऊपर बार है तो हम लिखेंगे दो बार नौ। इसका मतलब ये वैल्यू इसके बराबर होगी। फिर आपकी अंतरात्मा की अगर शांति चाहते हो तो अपन एक बार और लिख लेते हैं। अगर मैं, अगर मैं प्यारे बच्चे, अगर मैं 29 को डिवाइड करूंगा 99 से तो आपकी अंतरात्मा का कहते हैं, देखिए आंसर क्या आया, point two nine two nine two nine two nine two nine, मतलब टू नाइन रिपीट हो रहा है, हाँ या ना। चलिए तो आगे बढ़ते हैं सर, नेक्स्ट एक और सवाल ले लेते हैं और आप खुद ट्राई करना इस सवाल को, क्या चीजें क्लियर हो रही है या नहीं, ठीक है। तो एक हमने फिर से लिखा क्वेश्चन नंबर थर्ड, और इस बार हमने लिखा है zero point zero point three two nine और इस पर बार है। तो सबको पता है सर, डेसिमल के बाद का पूरा का पूरा नंबर, डेसिमल के बाद क्या लिखा है थ्री टू नाइन, अपॉन में जितने डिजिट पर बार है उतने नौ, नाइन नाइन नाइन। I hope कि आपको ये चीज बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होगी और अब आप चाहोगे तब भी भूल नहीं पाओगे। तो आगे बढ़ते हैं, इसी के साथ कहानी को धीरे धीरे करके आगे बढ़ाते हैं। चलिए अब फिर से मैंने एक सवाल लिया, मैंने लिया सर, ध्यान दीजिएगा, मैंने लिया है ना, क्वेश्चन नंबर तो मुझे याद नहीं है सर, तो वन टू थ्री फोर ले लेते सर, फोर, क्वेश्चन नंबर फोर हम ले रहे हैं। मैंने लिखा टू पॉइंट टू या थ्री और इस पर बार है, बताओ क्या आंसर आएगा, बदलो फ्रैक्शन में। तो यकीन मानिए अभी तक मैंने जितने भी सवाल लिए उसमें सब में zero point zero point zero point लिखा था, इस बार टू पॉइंट लिख दिया। कहने का मतलब बेटा ये है कि जो फ्रैक्शन में पार्ट आ रहा है वो फ्रैक्शन वाला पार्ट डेसिमल वाला होता है, मतलब आफ्टर डेसिमल, डेसिमल के बाद जो नंबर है उसको हम लिखते हैं बटे में, ठीक है।
तो सबसे पहले आप इसको देखने का नजरिया बदलो। नजरिया कैसे बदलेंगे सर? ये 2.3 है, हाँ या ना? 2.3 का मतलब हो गया, 2.3 का मतलब हो गया 2 प्लस 0.3, और 0.3 पर जो बार है, 0.3 पर बार है, उसको हम लिखते हैं थ्री बाई नाइन। क्या लिखते हैं सर? थ्री बाई नाइन। तो क्या मैं, क्या मैं इसको ऐसे लिख दूं 2 प्लस, इसका मतलब हो गया थ्री बाई नाइन, और इसको और सिंप्लीफाई करेंगे तो आंसर आएगा वन बाई थ्री, और इसको हम लिख सकते हैं two and one by three. तुम्हारी दिली इच्छा अगर हो तो आप लिख सकते हो तीन दो छह और एक सात, थ्री टू जा सिक्स और वन सेवन बाई थ्री, ठीक है। तो ये इसका हो गया फ्रैक्शन फॉर्म। ये क्या हो गया sir? Fraction form. I hope कि आपको चीजें थोड़ी थोड़ी समझ में आ रही होगी, और अगर ये थोड़ी थोड़ी समझ में आ रही है तो आगे चल के बहुत सारी चीजें आपको क्लियर हो जाएगी, ठीक है यहाँ तक। चलिए, एनीवन, किसी को कुछ भी डाउट हो तो आप कमेंट करें ताकि हम अगली class में और बेहतर चीजों को कवर कर रहे हों, ठीक है साहब। चलिए तो बढ़ते हैं आगे इसी के साथ। ये क्वेश्चन नंबर फोर था आपका। अगर हम क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करें सर, ठीक है, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की, ठीक है। चलिए तो क्वेश्चन नंबर फाइव में हम क्या लिखते हैं, एक और नंबर लिया थ्री पॉइंट टू नाइन पर बार, ठीक है। तो क्या करोगे sir, three plus zero point two nine पर बार, हाँ या ना? तो ये आपका हो जाएगा थ्री प्लस ट्वेंटी नाइन अपॉन में ninety nine, that means three and twenty nine upon में नाइनटी नाइन, यही आपका हो गया फ्रैक्शन फॉर्म, हाँ या ना? क्लियर है। चलिए तो मतलब हमने क्या देखा, हमने ये देखा कि प्योर रिकरिंग वाले जो नंबर है उनको हम आसानी से फ्रैक्शन में बदल सकते हैं। क्या आप इन सारे सवालों को बदल सकते हो आप? हाँ बिल्कुल, आप बदल सकते हो, ठीक है। तो अब हम डिस्कस करते हैं कि अगर प्योर रिकरिंग नहीं है, मिक्स्ड रिकरिंग है। मिक्स्ड रिकरिंग मतलब जस्ट डेसिमल के बाद रिकर नहीं हो रहा है, पहले कुछ नंबर आ रहे हैं, या तो एक या तो दो, और उसके बाद नंबर रिपीट होना शुरू हो रहा है। तो ऐसे केसेस में हम क्या करेंगे, ऐसे केसेस में हम क्या करेंगे, तो ऐसे केसेस में हम क्या करेंगे सर, डिस्कस करते हैं। चलिए, तो अगर नंबर है, अगर नंबर है मिक्स्ड रिकरिंग, मुन्ना, अगर नंबर है मिक्स्ड रिकरिंग वाला, मिक्स्ड रिकरिंग, ठीक है। चलो अपना इंग्लिश थोड़ा वीक है, अपन maths के मास्टर हैं तो maths में चलेगा, थोड़ा बहुत स्पेलिंग मिस्टेक हो सकता है, हालांकि इसमें नहीं है, ठीक है। चलिए आइए डिस्कस करते हैं। अगर मैंने एक नंबर लिया सर zero point three two nine और टू नाइन पर बार है, कहने का मतलब ये है कि ये दशमलव के जज्बात रिपीट नहीं हो रहा है, पहले आया थ्री और उसके बाद आ रहा है two nine two nine two nine two nine, हाँ या ना। चलिए तो ऐसे केसेस में क्या करेंगे, कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं, जैसे अभी तक करते आए वैसे के वैसे ही करेंगे सर। देखो जरा, दशमलव के बाद का, दशमलव के बाद का पूरा का पूरा नंबर छाप दिया, ठीक है। फिर मैंने कहा था अपॉन में क्या लिखना है, नौ। कितने नौ लिखते सर, कितने लिखते थे, जितने डिजिट पर बार हो। बोलो कितने डिजिट पर बार है सर, बार है, बार है दो डिजिट पर, तो हमने लगा दिए दो बार नौ। बोलो हाँ या ना, हमने लगा दिए दो बार नौ। अब कहानी में ट्विस्ट क्या है, ट्विस्ट ये है कि सर अभी तक ऐसा नहीं होता था कि बिना बार वाला नंबर भी हो, पर इस केस में, इस मिक्स्ड रिकरिंग में बिना बार वाला नंबर भी है। तो हम इस बिना बार वाले नंबर को, इस बिना बार वाले नंबर को धनांक से यहां से कर देंगे माइनस, उड़ा देंगे भाई माइनस थ्री। बोलो हाँ या ना, उड़ा दिया, ठीक है। इस माइनस थ्री को हम उड़ा देंगे, पर कहानी समझने वाली ये है कि आपने कितने डिजिट माइनस किए सर, एक ही डिजिट माइनस किया थ्री, तो जितने डिजिट माइनस किए हैं उसकी वजह से आपको लगाना है नीचे जीरो। बोलो हाँ या ना। तो अब आपका आंसर हो जाएगा सर 326 अपॉन में 990। ये आपका हो गया फ्रैक्शन फॉर्म। आपकी खूब दिली इच्छा हो तो इसको उड़ा देना, इसको सिंप्लीफाई कर देना, इसको सिंप्लीफाई करोगे तो आपका आंसर आएगा, हाँ या ना। चलिए, तो ये आपका हो गया फ्रैक्शन फॉर्म, ठीक है। एक और, एक या दो सवाल और अपन डिस्कस करते हैं ताकि आप चीजों को और बेहतर समझ पाओ। उम्मीद है, उम्मीद है कि आपको इतनी चीजें जो मैं बता रहा हूं ये तो समझ में आई होगी, ठीक है। अब अपन डिस्कस एक और चीज को कर लेते हैं, ठीक है सर, एक और चीज को डिस्कस करते हैं। मुन्ना झुंड में तो शेर अकेला था। चलो, ये आपका क्वेश्चन नंबर कौन सा था यार राजा, फाइव सिक्स बोल दो इसको, क्वेश्चन नंबर सिक्स। अब अगर बात करें सेवन की, ठीक है, हाँ भाई लो कलर ये लो, जीरो पॉइंट थ्री थ्री ही क्यों ले हम sir, zero point two one nine और नाइन पर बार है, किस पर बार है, केवल नाइन पर बार है। आपको दिख रहा है सर नाइन पर बार है, ठीक है, नाइन पर बार है। तो मैं इसको लिखूंगा क्या, आप खुद सोचो क्या बोलते आ रहा हूं, इतनी देर से मैं चिल्ला क्या रहा हूं सर, मैं चिल्ला रहा हूं दशमलव के बाद का पूरा नंबर टू वन नाइन। अब आप क्या लगाएंगे, अपॉन में नाइन, तो अपॉन में नाइन कितने लगाएंगे, अपॉन में नाइन लगाएंगे सर, एक डिजिट पर बार है तो एक ही नौ आएगा, हाँ या ना। अब सर कहानी आ गई, जो बार वाले नहीं है उनका क्या करें, जिस पर बार है ही नहीं, जिस पर बार है ही नहीं उसका क्या करें। सर बार किस पर नहीं है, ट्वेंटी वन पर बार नहीं है, तो यहां से ट्वेंटी वन माइनस कर देना। बोलो ये कितने डिजिट हैं सर, ये दो डिजिट है, वन टू, तो यहां पर दो जीरो लगा लेना, बस इतनी सी कहानी थी, ठीक है। दो सौ में से दो सौ उन्नीस में से इक्कीस घटाओगे, पहले उन्नीस घटाओगे तो दो सौ बचेगा, फिर दो और घटा दोगे तो एक सौ अंठानवे बचेगा, वन नाइनटी एट अपॉन में नाइन हंड्रेड। तुम्हारी दिली इच्छा हो सर तो इसको सिंप्लीफाई करके फिर आप फ्रैक्शन फॉर्म में लिख सकते हो और ये चीजें आपको आती है। क्लियर बात यहां तक? चलिए, तो हमने मिक्स्ड फ्रैक्शन को भी बदलना सीखा और इसको भी। अब एक और लास्ट सवाल मेरा आपके आपसे ये है ताकि आप मिक्स्ड फ्रैक्शन को और बेहतर समझ जाओ। क्वेश्चन नंबर एट सर जरा ध्यान दीजिएगा प्लीज। तो यहाँ पर मेरे भाई क्या है, मैं लिख दिया three point two one eight और वन एट पर लगा दिया मैंने बार, वन एट पर क्या लगा दिया मैंने बार। आप बताओ तो सर मेरी अंतरात्मा ऐसी कहती है कि ये three plus zero point two one eight पर बार है, बोलो हाँ या ना। फिर थ्री तो थ्री है ही, इसको कैसे करते हैं सर, थ्री प्लस इसको हम लिखेंगे दशमलव के बाद का पूरा पूरा नंबर अपॉन में नौ, कितने नौ, जितने डिजिट पर बार है, माइनस जिस पर बार नहीं है वो, और जो बार नहीं है वो एक ही डिजिट है तो एक ही जीरो आएगा। देखो यहाँ पर दो डिजिट थे तो दो जीरो आए, यहाँ पर एक डिजिट था तो एक जीरो आया, यहाँ पर फिर एक डिजिट आया तो एक जीरो आएगा। अगर दो डिजिट माइनस हो तो दो जीरो आएंगे, अगर तीन डिजिट माइनस हो तो तीन जीरो आएंगे, अगर दस डिजिट माइनस हो तो दस जीरो आएंगे, हाँ या ना। चलिए तो अब आपका आंसर आया सर दो सौ सोलह अपॉन में नौ सौ नब्बे। क्या कहते हो? आपकी दिली इच्छा हो तो फिर वही कहानी, इसको सिंप्लीफाई कर लेना, ठीक है। मेरा उद्देश्य आपको कॉन्सेप्ट समझाना है, मेरा उद्देश्य ये है कि आपको जो मैं चीजें समझा रहा हूं उससे ये सवाल नहीं, दुनिया का कोई भी कैसा भी सवाल घुमा फिरा के दे दे, आप चीजों को समझ पाओ, क्योंकि हमारा ये बेच पढ़ाने का उद्देश्य ये है कि आपका केवल हंड्रेड परसेंट स्कोर ना हो, बल्कि आप खुद एक maths के बेहतरीन टीचर बन के बाहर निकलो जब ये कोर्स आपका खत्म हो, ठीक है। चलिए तो अब आपको ये क्लियर हो गया सर, रिकरिंग और मिक्स्ड रिकरिंग, है ना, प्योर रिकरिंग और मिक्स्ड रिकरिंग दोनों टाइप के नंबर को हम आराम से, आसानी से, इजीली क्या कर सकते हैं, कन्वर्ट कर सकते हैं। किसमें सर, फ्रैक्शन में, पी बाई क्यू के फॉर्म में, बटे में, बरोबर है। चलिए तो अब थोड़ा सा और प्रैक्टिस कर लेते हैं फटाफट। ये कुछ सवाल लिखे हैं, मुझे आंसर बताएगा क्या आएगा। तो मुझे ऐसा लगता है यहाँ पर दो पर बार है तो हम लिखेंगे सर फिफ्टी टू, ठीक है, अपॉन में एक डिजिट पर बार है तो एक नौ, एक डिजिट पर बार नहीं है तो उतना जीरो माइनस होगा जिस पर बार नहीं है, आंसर आएगा फोर्टी सेवन अपॉन में नाइनटी। बोलो हाँ या ना, ठीक है। ये हो गया इसका फ्रैक्शन फॉर्म। इस पर आओ, दोनों डिजिट पर बार है, ये तो बहुत प्यारी बात हो गई, thirty seven upon ninety nine, minus कुछ करना ही नहीं है। इस पे आओ सर, दो डिजिट पर बार है एक पर नहीं है, तो पहले तो दशमलव के बाद का पूरा नंबर बटे में कितने नौ, जितने डिजिट पर बार है, माइनस करना जिस पर बार नहीं है, कितने डिजिट माइनस हो रहे हैं, एक तो एक जीरो, हाँ या ना। तो पांच सौ इक्कीस में से घटाओ तो पांच सौ सोलह बटे नौ सौ नब्बे, चाहो तो इसको सिंप्लीफाई करो, आपका आंसर आएगा, ठीक है। अब यहां पर ध्यान दीजिएगा, मोस्ट इंपोर्टेंट तीनों क्वेश्चन है, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग होंगे पर ध्यान दीजिएगा। तीनों नंबर पे बार है तो जीरो जीरो सिक्स मतलब सिक्स अपॉन में तीन डिजिट पर बार है तो नौ आएंगे सर तीन। इसको आप अगर थ्री से डिवाइड करोगे तो टू अपॉन ट्रिपल थ्री, तो ये हो गया आपका फ्रैक्शन फॉर्म। यहां आ जाओ सर, दो डिजिट पर बार है, सबसे पहले तो आएगा सिक्स, उसके बाद दो डिजिट के ऊपर बार है तो दो बार नौ आएगा, उसके बाद एक डिजिट पर बार नहीं है वो माइनस होगा, और ये एक डिजिट है तो यहां पर भी एक जीरो आएगा।
तो आपका आंसर आया सिक्स अपॉन में नाइन नाइन ज़ीरो सिक्स से इसको डिवाइड कर देना तो सिंप्लीफाई आपका हो जाएगा, बरोबर है। किसी को डाउट यहाँ तक? हाँ, उम्मीद है ये चीजें क्लियर हुई होगी। आगे बढ़ते हैं सर, वीडियो को पॉज करो या रिवाइज करके देखो। अगर मेरी स्पीड आपको ज्यादा लग रही है तो या तो आपकी स्पीड सुनने की बढ़ा लो, मेरी बोलने की कैपेसिटी और आपकी सुनने की कैपेसिटी बरोबर हो गई तो आप चीजों को कैच कर जाओगे, और अगर आपकी सुनने की कैपेसिटी मेरी बोलने की कैपेसिटी के बराबर नहीं है तो आपको आपकी कैपेसिटी बढ़ानी चाहिए। चलिए आगे डिस्कस करते हैं सर। अब कुछ सवाल है जोड़ने वाले, यहां पर थोड़ा सा एक लॉजिक है, ठीक है। अब लॉजिक क्या है, देखिए इन सवालों में क्या है, यहां पर भी दो नंबरों पे बार है, यहां भी दो नंबरों पे बार है, यहां भी दो नंबरों पे बार है, मतलब आंसर में भी दो नंबरों पे बार आएगी। यहां पर भी दो नंबरों पे बार है, यहां पे दो पर बार है, यहां पे दो पर बार है, मतलब आंसर में भी दो पर ही बार आएगी। पर पर कहानी बिगड़ेगी कहां, कहानी बिगड़ेगी वहां जहां दो के अलावा बार अलग अलग, जैसे यहां पर देखिए इसमें एक डिजिट पर बार है और इसमें दो पर बार है, इसमें दो पर बार है और इसमें तीन पर बार है। इस केस में कहानी थोड़ी सी बिगड़ेगी, तो अपन चीजों को समझने की कोशिश करते हैं। शुरू करते हैं कहानी को सर यहां से। चलिए, ऐसे नंबर, ऐसे एग्जाम में क्वेश्चंस देखने को आपको मिलेंगे, ऐसे प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे, और उस केस में आपको करना क्या है आइए समझते हैं। तो डिस्कस करते हैं, हम्म, डिस्कस करते हैं सबसे पहले इसको। तो इस वन टू का मतलब होता है कि वन टू रिपीट हो रहा है, three point one two one two one two ये रिपीट हो रहा है, चले ही जा रहा है। फिर यहां पर देखिएगा three point one three one three one three repeat हो रहा है। अरे सर बार का मतलब यही तो होता है कि नंबर रिपीट हो रहा है, बार बार आ रहा है। ऐसे यहां पर हो रहा है three point one four one four one four और ये भी चले जा रहा है। हमें क्या करना है सर, हमें इस सबको ऐड करना है। हमें क्या करना है, हमें इस सबको ऐड करना है। तो करना क्या है, देखिए बार कितने नंबर के बाद है, दो के, तो आप क्या करना, लाइन खींच देना यहां से, ठीक है। अब आप देखिए इधर बहुत ज्यादा नंबर लेने की जरूरत नहीं है आपको, केवल तीन डिजिट या दो डिजिट लोगे तो भी चलेगा। बस इतना ध्यान रखना कि इसमें दो दो पर बार है तो कम से कम दो डिजिट होने चाहिए, उसके बाद तीन डिजिट और ले लो। अब आप ऐड करोगे तो कितना आएगा, इसको नहीं भी लोगे तो चलेगा, ठीक है। आप खुद सोचो, वन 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 थ्री, ये हो गया नाइन, ये हो गया थ्री, ये हो गया नाइन, ये हो गया थ्री, ये हो गया आपका नाइन। तो आपके पास आंसर क्या आया सर, नाइन पॉइंट थ्री नाइन और थ्री नाइन पर बार आ जाएगा। उसके बाद के नंबर की जरूरत नहीं है क्योंकि ये नंबर रिपीट हो रहा है, three nine three nine three nine three nine, तो हमने बार लगा तो दिया, तो यही आपका हो गया आंसर, यही आपका हो गया आंसर, ठीक है। चलिए तो थोड़ा सा वीडियो को पॉज करो सर, वीडियो पॉज करके थोड़ा सा एक कोशिश करो, ट्राई मारो खुद से करने की, आ जाएगा आपको, ठीक है। चलो मैं कहता हूं फाइव पॉइंट क्या है sir, one two.
है ना, five point one two, five point one two, one two, और ऐसे ही आगे भी यहाँ पर तीन डिजिट लिख लेते हैं, one two one two one two लिख लेते हैं। फिर three point two one two one two one, four point three one three one three one. अब आपको अच्छा ये नंबर ऐसे चले जा रहा है, बट हमें क्या करना है, हमें ये देखना है कि बार कितने नंबर पर है, केवल दो दो दो, तो आप भी दो नंबर के बाद लाइन खींच लो, खींच ली लाइन। अब ये दो नंबर जो है वो बार वाले हैं जिस पर हमें बार लगाना है, तो कितना आएगा, इधर से जोड़ लो कोई दिक्कत नहीं, दो तीन चार, तीन और चार सात, तीन और तीन छः, ये आपका चार और ये आपका छः, ये आपका चार, ये आपका छः, और ये पाँच तीन आठ और चार बारह। तो कहने का मतलब है कि ट्वेल्व पॉइंट सिक्स फोर और सिक्स फोर पर क्या आ जाएगा, बार। यही आपका हो गया आंसर। क्या कहते हो सर, अच्छे से चीजें क्लियर हो रही हो, उम्मीद है हो रही होगी, है ना। तो आप भी थोड़ा सा रिवीजन करें और मैं आपके साथ हूं। आपका हर लेवल पर हर कंडीशन में आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करना मेरी जिम्मेदारी है, इसीलिए मैं आपको ये वीडियो class तो दे रहा हूं, पर इस वीडियो class के जितना भी मैं आपको पढ़ा रहा हूं ये सारा का सारा सर नोट्स इसी तरीके से यही वाली हैंडराइटिंग में आपको मिल जाएगा उड़ान डिजिटल के ऐप पर। और ये जो मैं पढ़ा रहा हूं इसके प्रैक्टिस कहाँ करेंगे, तो उड़ान डिजिटल के ऐप पर ही आपको टेस्ट सीरीज मिल जाएगी, इसी टॉपिक की टेस्ट सीरीज, मतलब टॉपिक वाइज टेस्ट सीरीज डली है। आपको मैंने आज एक वीडियो एक लेक्चर लिया, उसका टेस्ट आज, आज शाम को दे दो, सुबह वीडियो देखा शाम को लेक्चर दे दिया, टेस्ट दे दिया, उससे आपका रिवीजन भी हो जाएगा और आप केवल हंड्रेड परसेंट स्कोर नहीं कर रहे होंगे बल्कि आप एक maths के टीचर बनकर निकल रहे होंगे। आगे बढ़ते हैं सर, ठीक है, ये तो फालतू का डिस्कशन हो गया, पर कुछ बच्चे चाहते हैं कि एंटरटेन होना चाहिए, तो यार एंटरटेन करना है या पढ़ना है, दोनों टारगेट फिक्स हैं। कुछ बच्चे चाहते हैं मजा आना चाहिए बस, पढ़ाई में थोड़ा कम समय चलेगा, पर कुछ बच्चे चाहते हैं मजा भले ना आए पर सिलेक्शन होना चाहिए, तो हमारा टारगेट सिलेक्शन होगा, ठीक है। चलिए सर ये आप खुद करेंगे, zero point eight zero eight zero eight zero, इधर zero point one three one three one three, फिर आ रहा है three point one four one four one four. क्या करेंगे सर, दो डिजिट के बाहर है तो दो पर यहाँ लगा दिया ये। अब देखिए चार और तीन सात, ठीक है, आठ नौ दस का जीरो कैरी आया एक, चार तीन सात और एक आठ, हाँ या ना, फिर यहाँ पर हो जाएगा आठ हो गया, आठ आठ नौ और एक दस का जीरो, कैरी आएगा कितना एक, फिर ये होगा आठ, कैरी आया आपके पास कितना, कुछ भी नहीं, और ये हो गया दस, दस मतलब जीरो, कैरी आपका यहाँ पर आएगा और ये आएगा फोर। तो आप खुद सोचो क्या रहा है, जीरो एट जीरो एट, यहाँ भी जीरो एट होता, बट आपको यही समझना ये जो है ये बार वाला है, तो आपका आंसर हो गया फोर पॉइंट जीरो एट और इस पर बार, यही आपका आंसर, ये आपका क्या हो गया आंसर हो गया, ठीक है, यही आपका आंसर। हाँ चलिए आगे बढ़ते हैं, बस थोड़ी सी कहानी और बची है, थोड़ा सा पेशेंस बना के रखें जरा। यहां देखिए, square root of point four, square root of point four, hello क्या बोल रहे हो बेटा? बाबू के लिए हिमालय का बॉडी लोशन मैंने नहीं लिया है, पर मॉर्निंग में अपन ले लेंगे बेटा, ठीक है, ओके बेटा। चलिए तो आगे डिस्कस करते हैं सर, हम्म, आगे डिस्कस करते हैं। यहां पर लिखा है square root of point four, square root of point four नहीं है, यहां पर बार भी था जो कि छपा नहीं है। तो पहले तो आप ये देखिए कि पॉइंट फोर का बार जो होता है उस बार को हम क्या लिख सकते हैं, तो सर पॉइंट फोर को हम लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, फोर अपॉन नाइन। बोलो हाँ या ना, तुम्हारी बुद्धि काम कर रही है, मैं क्या कह रहा हूँ, बार है इसलिए अपॉन में नौ आएगा ना। चलिए अब हमें ये नहीं पूछा, हमें पूछा था इसका स्क्वायर रूट, हमें पूछा था इसका स्क्वायर रूट। तो आप खुद सोचें चार का स्क्वायर रूट क्या हो जाएगा दो, और नौ का हो जाएगा तीन, तो यही आपका आंसर, ठीक है। यहां पर आइए, क्यूब रूट पूछा है सर, क्यूब रूट किसका, इसका। पहले इसको फ्रैक्शन में बदलें, उसके बाद क्यूब रूट निकालेंगे। तो फ्रैक्शन में बदलेंगे zero point zero three seven और तीनों नंबर पर बार है, तो मेरी अंतरात्मा कहती है कि आंसर होना चाहिए दशमलव के बाद का पूरा नंबर अपॉन में जितने डिजिट पर बार है उतने नौ, तीन डिजिट पर बार था तो तीन नौ। फिर अगर आपको बेटा 37 का पहाड़ा आता हो तो मुझे ऐसा याद है, पहाड़ा तो मुझे भी नहीं आता, बट मुझे ऐसी उम्मीद है कि 37 से ये 27 टाइम डिवाइड होगा तो वन बाई ट्वेंटी सेवन। तो ये तो हमने बदला इसको काई में, फ्रैक्शन में, बोलो हाँ या ना। बट हमें इसका क्या निकालना है, क्यूब रूट, मतलब इसका क्यूब रूट निकालो या फिर इसका क्यूब रूट निकालो, एक ही बात है। तो अपन ने राजा निकाल दिया इसका क्यूब रूट, और इसका क्यूब रूट आएगा वन का क्यूब रूट वन होता है और ट्वेंटी सेवन का क्यूब रूट थ्री होता है, तो answer is one by three, हाँ या ना। चलिए आगे बढ़ते हैं सर। अब आती है कहानी में ट्विस्ट, क्योंकि अभी तक जो हमने सवाल किए ना उसमें बार या तो दो दो नंबर पे होता था, दो नंबर पे इस पर भी, दो इस पर भी और दो इस पर, पर यहां पर कहानी उलझ गई। यहां पर एक नंबर पे बार है, फिर दो नंबर पे बार है, फिर दो नंबर पे बार है, उधर तीन नंबर पे बार है। तो ऐसे केस में हमें क्या करना है वो समझिएगा। हेलो, हाँ बेटा, अरे बेटा मैं ले लूंगा, ओके ले लूंगा, ले लूंगा बेटा, ठीक है। हाँ तो इस केस में थोड़ा सा एक छोटा सा कॉन्सेप्ट और आएगा आपका, जरा समझिएगा। देखिए वो तो कहानी फिक्स हो गई 2.3, रिपीट कौन हो रहा है, केवल 2, 3 नहीं, केवल 2 रिपीट हो रहा है, तो 2 2 2 2, ठीक है। उसके बाद है यहां पर 5.73737 ऐसे ही आगे भी आएगा।
अब समझने वाली बात क्या है? समझने वाली बात है ये है कि दो पॉइंट मोस्ट इंपॉर्टेंट जो आपको ध्यान रखना है। क्या? आपको ये देखना है कि यहाँ पर जो बार है वो दशमलव के एक अंक के बाद आई है, मतलब एक अंक आया उसके बाद बार आया और यहाँ पर तुरंत बार आ गया। तो मैक्सिमम देखना है, ज्यादा क्या है, एक अंक है ना जिसके बाद बार है, तो आपको एक अंक के बाद लाइन खींच देना है। क्या खींच देना है? यहाँ से लाइन खींच देना है, ठीक है। उसके बाद आपको क्या देखना है, एक स्टेप तो ये हो गया कि भाई बार कहाँ आ रहा है, बार इसमें एक अंक के बाद आ रहा है और इसमें तुरंत आ रहा है, तो आपको मैक्सिमम देखना है, है ना, एक अंक है। अब देखो डाउट रहेगा तो यहाँ क्लियर हो जाएगा, टेंशन ना लो। फिर हमें देखना है कि यहाँ पर एक अंक के बाद बार है, ठीक है, और यहाँ पर दो अंक के बाद बार है, तो इस पर एक अंक पर बार, एक अंक पर बार है, यहाँ एक अंक पर बार है और यहाँ दो अंकों पर बार है, दो डिजिट पर बार है। तो इन दोनों का जब एलसीएम लोगे तो एलसीएम किसका, एक और दो का, एक और दो का एलसीएम कितना आएगा, दो। तो दूसरी जो लाइन खींचना है वो दो अंकों के बाद खींचना है, ये लो, ठीक है यहाँ तक। फिर आपको क्या करना है, इसको जोड़ देना है, है ना। ये हो गया एक कॉन्सेप्ट। अरे रे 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 रे, एक मिनट हाँ सर, चलिए। तो अब इसको जोड़ना है हमें, इसको हमें क्या करना है, जोड़ना है। शांति से जोड़ेंगे, टेंशन ना लो। अब थोड़ा सा प्रेशर डाल के काम करते हैं, इसको जोड़ना है। इधर भी देख लेते हैं, इधर अगर हम करें ऐसा ही तो क्या आएगा, इस साइड अगर हम काम करें यही चीज का तो क्या आंसर आना चाहिए, इसको अपन देख लेते हैं। ये एक हो गया अपना, ठीक है सर। इधर आ जाइए, इसमें क्या लिखेंगे सर, 5.3 और उसके बाद रिपीट हो रहा है five seven five seven five seven और ऐसे ही सो ऑन। ऐसे यहाँ पर क्या आ रहा है, zero point one two three one two three one, ऐसे ही, ठीक है। तो मेरी बात को समझना, मैं कहना क्या चाह रहा हूं, मैं कहना यह चाह रहा हूं, आपको ध्यान कहाँ देना है, आपको ध्यान देना है सर कहाँ पर, आपको जो ध्यान देना है वो ध्यान देने वाली बात कहाँ पर है, यहां पर देखिए, यहां बार एक अंक के बाद आ रहा है और यहां तुरंत आ रहा है, यहां बार एक अंक के बाद आ रहा है, यहां तुरंत आ रहा है, तो आपको मैक्सिमम लेना है, एक, एक लाइन खींचनी है। कितनी खींचनी है, एक लाइन, बरोबर है। उसके बाद देखिए यहां तीन डिजिट पर बार है, यहां दो डिजिट पर बार है, तो एलसीएम किसका लेंगे, एलसीएम लेंगे दो और तीन का, तो इसका एलसीएम आएगा छह। मतलब अगली लाइन जो हम बनाएंगे वो छह डिजिट के बाद बनाएंगे, तो one two three four five six, मतलब यहां पर। और चाहो तो इसके बाद भी आप ले सकते हो, पर नहीं भी लोगे तो आपका आंसर आ चुका होगा यहां पर। पर यहां से तीन डिजिट कम से कम आप और ले लो, five seven five seven five seven five, और यहां से ले लो क्या, one two three one two three one two three one, ठीक है। अब आप ऐड कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, आपको कहानी समझ में आ गई। तो ये जो पोर्शन है ना, ये बार वाला है, ये जो पोर्शन है ना, इस पर हमें बार लगाना है। ऐसे यहाँ पर इस वाले पोर्शन पे हमें क्या लगाना है, बार लगाना है। बात समझ में आ रही है? तो अब आपका जो आंसर आएगा ना, बस कहानी खत्म, ठीक है। बस अब क्या रह गया, अब रह गया केवल जोड़ना। इसको जोड़ना कैसे है, केवल वो कहानी आपकी रह गई है। चलो।
समझते हैं, जोड़ने की कहानी शुरू करते हैं। सर ये नाइन, ये कितना हो जाएगा आपका नाइन, ठीक है, ये हो जाएगा आपका फाइव, ये हो जाएगा नाइन, ये हो जाएगा फाइव, ये हो जाएगा ten, ten means zero, carries one, five और थ्री एट, एट पॉइंट जीरो, तो आंसर हो गया sir eight point zero five nine, और फाइव नाइन पर क्या आ जाएगा बार, ये बार वाला पोर्शन है, ठीक है। यहां पर आ जाइए, यहां पर ध्यान समझिएगा चीजों को, है ना, क्या हो जाएगा सर, ये हो गया सिक्स, टेन मतलब जीरो, कैरी is one, five और थ्री एट, यहां पर देखिएगा एट, सेवन और वन एट, ठीक है, five seven five seven five, ठीक है, ये एट हो गया, ये कितना हो जाएगा, ये भी एट, ये कितना हो जाएगा नाइन, ये कितना हो जाएगा सिक्स, ये कितना हो जाएगा ten mean zero, carry is one, five और थ्री एट, क्लियर, और यहां पर आ जाएगा आपका फोर और यहां पर आ जाएगा फाइव, तो आपका आंसर आया five point four eight zero six nine eight eight, eight zero six nine eight eight, ये रिपीट होगा, यहां से क्या होगा, ये एट जीरो रिपीट होगा, इसका मतलब कि जो बार आएगा वो यहां आएगा, ये बार वाला पोर्शन है एट के बाद यहां तक, बरोबर है। तो ये आपका एक कॉन्सेप्ट था, बड़ा जबरदस्त कॉन्सेप्ट था, अच्छी चीजें थी, आपको समझ में आ गई होगी जोड़ना कैसे, घटाना कैसे। अच्छा, घटाने वाला कॉन्सेप्ट भी बिल्कुल ऐसा है, अगर माइनस भी करते हो तो बस होगा क्या, ये माइनस होने लग जाएगा, बस इतनी सी बात है, बस माइनस होगा। अब लास्ट में फाइनल मोमेंट में एक चीज और बता दूं कि आप कंफ्यूज बिल्कुल मत होना, हमने आज की class में सर पढ़ा है क्या, बार, क्या पढ़ा है, बार, और आज की class में जो हमने पढ़ा वो बार ये वाला था, ठीक है, ये वाला बार था, हाँ या ना। एक बार तुम्हें और देखने को मिलेगा जो ऐसा होगा, दशमलव के पहले ही बार लगा होगा सर, तो इसका मतलब क्या होता है, देखो ये तो आप समझ चुके हो, ठीक है, इसका मतलब तो होता है सर थ्री बाय नाइन मतलब वन बाय थ्री, जो कि हमने अभी पढ़ा। पर ये जो होता है ना, इसका मतलब ये होता है कि ये जो बार है ये वाला, ये बार डिफाइन करता है नेगेटिव को, ये बार डिफाइन करता है नेगेटिव को। कहने का मतलब ये है कि ये जो है इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, कैसे, टू पर बार प्लस जीरो पॉइंट टू नाइन। पर ये जो बार है ये एक्चुअल में माइनस को दिखाता है, किसको दिखाता है, माइनस को। कहने का मतलब है कि माइनस टू है प्लस में जीरो पॉइंट टू नाइन है। कहने का मतलब है कि अगर दो में से बीस घटाओगे तो अस्सी और फिर नौ घटाओ तो सेवेंटी वन, तो आंसर आएगा माइनस के वन पॉइंट सेवन वन, ये आपका आंसर हो गया। कहने का मतलब कुल मिला क्या है कि ये जो बार है ये किसको दिखाता है, माइनस को दिखाता है। अब तीसरा एक और बार आपको देखने को मिलेगा, तीसरा एक और बार हो सकता है आपको देखने को मिलेगा जो कि बॉडमास में होता है। जैसे मान लो लिखा है ट्वेंटी माइनस सेवन और यहां पर भी माइनस लगा है और इस पर लगा होता है बार। अब इसका क्या मतलब होता है, तो बहुत सारे बच्चे बोलेंगे कि सर ये भी माइनस का है, ये भी माइनस का है, जब दोनों माइनस के तो जुड़ जाएंगे तो माइनस के ट्वेंटी सेवन आंसर आएगा, जो कि गलत है।
ठीक है, माइनस ट्वेंटी सेवन आंसर नहीं आएगा, ये आंसर आपका गलत है। तो इसका सही तरीका क्या है? सही तरीका सर ये है कि ये जो बार है ना, ये एक प्रकार का क्या है, ब्रैकेट है, ये एक प्रकार का ब्रैकेट है, ये एक प्रकार का ब्रैकेट है। इसका मतलब ये हुआ सर माइनस ब्रैकेट के बाहर है और अंदर है 20 माइनस सात। कहने का मतलब है कि ये माइनस तो रहेगा ही रहेगा, 20 में से सात दिया तो आंसर आएगा 13, दैट मीन्स माइनस के 13, और ये इसका सही आंसर है। 27 माइनस में गलत आंसर इसका, क्योंकि बार लगा था यहाँ पर, माइनस बाहर था, बरोबर है। तो इस टाइप से आप कंफ्यूज ना हो, ये बार अलग है, ये अलग है, ये अलग है। अभी भी अगर इनमें कुछ डाउट है तो आपकी जिम्मेदारी है, कमेंट में लिखो कि क्या प्रॉब्लम है, अगले वीडियो में उसके साथ मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा उस चीज को लेकर जो आपका डाउट होगा उसको हम डिस्कस कर रहे होंगे। थैंक यू, मिलते हैं अगली class में। इस class का पीडीएफ नोट्स और इसका टेस्ट उड़ान डिजिटल के ऐप पर जाकर डाउनलोड कर ले। बहुत बहुत धन्यवाद, आपने समय दिया, बधाई आपको, ठीक है।